अंगर्स कर रहे हैं लड़ाई लड़ रहे हैं आज आपका बैठना और आपने जो समेधान दिया हमारा बहुत होसला बढ़ा है इस आपके बैठने से मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ आज आपने हमारा बहुत होसला बढ़ा है ये अभी सही का महिंद महेंदरा जी ने महेंदरा जी ने एक बात कही आखिर में उन्होंने सही का कि भाई जो घटना करम तेजी से बढ़ रहे हैं प्रदेश में ये आकलन किया जा रहा है कि जल्दी चुनाव हो सकते हैं जब पीछे ग्रह मंतरी अमिच्छा आये थे अर्याना में दो दिन का ठन्द जादा तो जन्वरी में थी जब हमारी यातरा चल रही थी भाराम जोडो यातरा जेब पानीपत में रेली करी थी तब जन्वरी में जादा ठन्द होती है कि फरवरी में लेकिन बरहाल और जाते जाते मगर गरह मंत्री जी कह Public सकता है कि उनका आक्लन है BJP का आक्लन है कि अगर चलेगी सरकार किसी तरीके से तो भाई जाड़ जादा लोक्सबात चुनाओं तो चल सकती है उसके बाद जो विधायक हैं ये काभू के बाहर हो जाएंगे जेज़ेपी के विधायक और BJP के विधायक डाक मारनने तयार हैं और कभू के बाहर हो जाएंगे तो यानि कि उनने का एक साल के बाद साथ चुनाओ तो जादा से जादा ग्यारा महीने एक सालोग ग्यारा महीने के बाद लोक्सबा चुनाओ परजाद तैंतर में हमारी समिधान के अनुसार 5 साल में चुना होता है पहले 4 साल सरकार के काम करने के होते हैं और आखरी एक साल लोगों का मन विचारने का, सोचने का और फैसला करने का उसके बाद की जोट से लोग आने वाले भविषय की दिशान का निर्धारन करते हैं अब हम उस आखरी एक साल में प्रवेश कर चुके हैं आपको पता हैं बताने की जुरूत नहीं सरकार की क्या कारेशेली रही जितना मैं जानता हूं से ज़्यादा भुगत भोगी आप हो जो सरकार 2014 में बड़े भहुमत के साथ खटर सरकार को लोगों ने हरियाना के सिंगासन पे चंदिगर में बेठानेया काम किया था जो हरियाना 2014 से पहले जो कॉंगेस पार्टी की सरकार थी 10 साल हरियाना में रही उस समय देश में विकास के मामले में नमबर एक पे जो हरियाना प्रदेश गिना जाता था प्रतिवेक्ति आये में नमबर एक प्रतिवक्ति निवेश में नमबर एक थे आपस में भाईचारा दस साल आपस में भाईचारे के साथ अमन चेन के साथ खुशाली की तरफ भाईचारा हरियाना के भाईचारे की मिसाल दी जाती थी कहीं कोई आपसी मतभेद कहीं पैदा नहीं दस साल में गरीब की कल्यान कारी बिजली के बिलो की माफी का फैसला हो, चब किसान के 22 करोड के कॉपरिटिव के माफी का फैसला हो, चाहे वो किसान के फसल के भाव की बात हो, चाहे वो खिलाडियों के मानसमान की बात हो, खिलाडियों के मानसमान में देश में अरियाना का नमबर आता था, देश में जिकर हो अच्छा तो बेरोजगारी में दिल्ली के तीन तरफ अर्याना बैठा है देश में रोजगार देने वाला परदेश होना चाहिए हमारा लेकिन नो साल की स्खटर सरकार की कारशेली के बाद बेरोजगारी में नमबर एक और यह हम नहीं कह रहें यह भारत सरकार कह रही है नीत प्राइवेट के अंदर ना उस अनुपात में सरकारी नोकरी सरकारी नोकरी जितनी मिली उनमें से आदे से जादा भरती घुटालों की भेट चड़ गई आदी नोकरिया समाप्त कर दी प्राइवेटाइजेशन के अंदर से लेकर अर्याना तक रेलवे से लेकर एरपोर्ट पोर्ट तक प्राइवेट बड़े उद्योगपती समू के हवाले करने अकाम की नीती पे सरकार चली जिसको लेकर आज देश में लोगों ने पूरे सारा व पहुज एक फ़ौज की पकी नोकरी होती थी सभे साड़े पांच आजार पकी बरती होती थी हर्याना से हर साल लेकिन इन्होंने दोरच उन्रीऊन सो जो थो साल तक बरती नहीं करी और उसके बाद अगनी पत लोगना ले चार साल के बाद बिना पेंशन के दोसों के हिल पके रह जाएंगे, रिष्टा करने जाते हैं, कोई बताता है कि फोज में हैं, तो पता करना पड़ता है कि कौन सी फोज में हैं, ठीक बात कह रहा हूं, ये स्थिती बनी बेरोजगारी में, बेरोजगारी में, हमारा तो ये इ जय जवान जय किसान का इलाका किर्शी एक तरफ और देश की फौज एक तरफ इन दो चीजों से हमारा इलाका बहुत उपर उठाता आज किर्शी पे भी चोट किसानों को साथ बैटना पड़ा एक साल तक तीन कानूनों खिलाफ और फौज की जो भरती है उस पे भी आप अब कितने का सिलेंडर है मुझे बताने कि आपको जूरूत नहीं है चार क्योंकि आहिए निकलिए की भई महँगाई हुई कम क्योंकि बीजेपी में अधम तो मेरे खियाल चार्सों से सस्ता हो गया होगा सिलेंडर ठीक है रहा है तारी नीजची या तो थारी मनू या पेट्रोल रसोई गैस का सिलेंडर आज महेंगाई में देश में सबसे आगे हरियाना अपराद में देश में सबसे आगे हरियाना बेरोजगारी में देश में सबसे आगे हरियाना और भरस्ताचार में देश में सबसे आगे हरियाना क्योंकि यह जो सरकार बनी जेजेपी की औ तुबारा नहीं बनाने चाते थे खटर सरकार को, लोग बदलना चाते थे, लोग सुबा में 10 की 10 सीट ये जीते, 10 की 10 सीट जीते बीजेपी वाले, 80 सीटों पे बीजेपी की बढ़ता ही, 2019 में, उसके चार महीने के बाद विधान सभा का चुनाओ था, बीजेपी ने नारा द सिरियों में से 12 मंत्री वापस विधान सभा नहीं पहुचे, लोगों ने केवल खटर साब और हनिल वीच को छोड़के, सारे जो मंत्री थे, पूरे हरियाने कोने कोने में, रोतक से मनीज ग्रोवर आरे, कविता जेन सोनीपत से हारी, तो कप्तान अभी मन्यू नारनोन से हा अगर 75 पार की बात होती, लोग इस सरकार को इतना चाते हैं दुबारा चंदीगर में बिठाना, तो कम से कम मंत्री तो जीतते, मंत्रियों का तो पका था कि ये मंत्री बनेंगे, लोगों ने कहा कि बाइगे लेकिन जैसे तने 5 साल काम करें, ऐसे काम नहीं कराएंगे, आप जागे पूछो रोतक वालों से मनीज ग्रोवर, उनसे आप जागे पूछो क्या स्थिती बनी, लोग नहीं चाते थे सरकार, मगर इस बीच एक और नारा आया, बीजेपी तो कहती थी 75 पार, जेजेपी क्या कहती थी, जमना पार, एक और नारा आया, जेजेपी पार्टी ब जमांपके यार और हर्याना बना दी भ्रस सरकार लोग कर रहे हां कार और समझोता हुआ समझोता जिस दिन नतीजे आए आपको याद होगा कस्मकस चली कभी कॉंगरेस आगे कभी बीजेपी आगे आखिर में आखरी पांच साथ सीट बीजेपी के जबाई बीजेपी की ज़्यादा सीट आई मगर मजोर्टी नहीं मिली मजोर्टी नहीं मिली तो इनके हाथ में बात आगी इनके हाथ में बात आगी इन्होंने प्रेस कॉंफरेंस करी चार बज़े जेजेपी पार्टी ने चार बजे उनकी प्रेस कॉंफरेंस थी, पांच बुजे 31 विधायक उटा साब ने प्रेस कॉंफरेंस करी दिल्ली में हमने बेटके, कि BJP को हराया है लोगों ने, आप BJP के साथ मच जाओ, हम आपकी ये दोनों बाते भी मानेंगे और भी मानेंगे, पूरा मान सम्मान भी दे लोगो ने उचाना में कहा कुछ भी करना बीजेपी को समर्थन नहीं देना यह यह जूट तो नहीं बोल रहा हैं क्योंकि अब यह बोल रहे हैं कुछ दिनों से तो बीजेपी को समर्थन मत देना उचाना से गाडी चली जीन रो तक बादरगर तक गाड़ी थीक रस्ते पे थी दिली में बढ़तेई नांग लोई पीरा गड़ी पंजाई बाग टेडी मेडी दिली की सड़कों पे इलस्ती थिलस्ती आमित भाईशा केंद्रिय ग्रह मंतरी के बंड है कि आगे गाड़ी का दडाका उठा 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 वही सी पहुच गी वहीं सीधी गाड़ी पहुच गई और जाके समर्थन डिकलेर कर दिया प्रेस कॉन्फेंस करी हम तो इंतजार कर रहे थे कि आएंगे बीजेपी के खिलाब मद्दान किया लोगों ने बीजेपी के 75 पार की हवा निकाल लिये सारे मंतरियों को अरा दिया लोग बीच में दुशन चुटाला खड़े हुए और उन्होंने कहा कि भई हमारा समझोता हो गया 500 पेंशन पे समझोता हो गया मैं पूछना चाहता हूं बड़े बज़ुर्गों से थारी 500 पेंशन आग एक नहीं आई आरी है या नहीं आरी चार साल पेले वाइदा था चार साल पेले लागो जाना चीए था मगर 500 पेंशन पे समझोता नहीं था अरियाना को लूटने की छूट पे समझोता था बरस्ता चार का समझोता था मैक में इस बात पे बाते गए कि इस बात पर नहीं बाते गए किस मैक में बाते गए किस मैक में से ज़्यादा माल कलमाई होगी मलाई कौन ज़्यादा कमाने काम करेगा शराब का महकमा किसके पाज जाएगा एकसाइज का महकमा किसके पाज जाएगा पंचायत का महकमा कौन लेगा बाकी पूरी लिस्ट मेरे पास तो हो सकता तोड़ी कसर रहेगी हो, पूरी लिस्ट चाहिए, हम क्या बताएं, इनके विधाय की बता देंगे, दादा गोतम नारनों से, आप उनसे जाके पुछो, वो बता देंगे, कौन इसाखोपर है, जो एकला जीमन लग रहा है, दादा गोतम बता देंगे, ब्याना एक दादा गो से, आप गोतम का, कि महक में बटगे, एक लाग ओपर सब की में जीमन लग रहा है, मैं मांग करता हूँ, कि ये जाच हो, कि वैं कौन होपर है, और क्या जीमन लग रहा है, ये ब्रस्ता चार नहीं है तो और क्या है, खुली लूट, भस्ता चार के अधार पे समझोता किया, और चार साल तक अर्याना की जंता को भूल गए और चार साल के बाद अब इनका बियाना है दो दिन पहले कह रहे हैं जब अर्याना में बदलाओ दिखा दिखा तो अज जहां बीजेपी के केंद्रिय ग्रह मंत्री कह रहे हैं कि साथ इलेक्शन कराएंगे वहीं इनका बियाना है जेजेपी वालों का उनका कहा कि हमारा तो मन था कि हम बीजेपी है को होंगे है हम तो किसी को दे सकते थे हमारा तो मन था भाई बीजेपी को समर्तन दिया अरे मन था तो भाई ये मन की बात चार साल तक तक मलाई का रहे थे तो मन पे थी लोगों के आगे इलेक्शन का डर दिख रहा है तो जबान पे आगी तो भाई ऐसे लोगों से बच के रहना है जिन्होंने विश्वास गात किया है इनसे हम लड़ाई लड़ रहे हैं आज ब्रस्ता चार की भेट चड़ा दिया हरियाना का विकास आज हरियाने के नौजवान को बेरोजगारी की गर्त में पहुचाने वाले ये लोग है और इसलिए इनने एक काम होर किया इस सरकार ने एक काम होर किया इस सरकार ने काम ना भी करते तो भी हम काम चला लेते लेकिन इन्हें के एक काम और किया इन्होंने हर वर का अपमान करने काम किया हर हर्याना वासी का जैसे बता रहे थे कि मुखे मंत्री जी आए अभी ये भी पहली वार निकले हैं ये भी हर्याना के मूड को देखके निकले हैं ये भी जो दिन रात हमारा संगाज हम एके कौने में जा रहे हैं ये हाथ से हाथ जोड़ो कारकरम हो चाए भारत जोड़ो यात्रा हो हम एक एक जगा एक गाउं में जा रहे हैं ये उस बात को आने वाले जनादेश को नेके वो भी अपना भाना बना रहे हैं और मुखे मेंतिजी भी उसी सोच के निकले हैं और निकले हम अगर किस बात से सो सो आदमियों से मिल रहे हैं जो मेरे को बताया भी कि केवल पास बना रखे थे ये सची बात है कि इनुमें बता रहे हो सची पास बना के तो तो पंदरा आदमियों से मिलने के लिए यहाने की क्या जूरू थी वो तो अपने आदमियों को वही बला लेते सारा सारे अफसर दुकी के रहे पंदरा आदमियों के यहाने की क्या जूरू कहने का मतलब है अपमान इसमें गाओं का अपमान है ये ऐसी सरकार है इन्होंने अगर ये काम ना भी करते तो भी काम चला लेते लेकिन इन्होंने तो आपका हमारा हर्याना वासियों का हर वर्ग का अपमान करने काम कोई वर्ग ऐसा नी जिसको अपने हकों के लिए सड़क पर ना पड़ा हो और जिनका इन्होंने अपमान ना कि गाँं के सफाई करमचारी चोकिदार अपने मान दे के लिए करनाल में गए उन पे लाटी चार्ज गाँं का मजदूर मंजदूर गए पंच्चुला में उन पे लाटी चार्ज करमचारी गए उल्ड पेंजन स्कीम मांगने उन पे लाठी चार्ज चोटे चोटे बच्चो को स्कूल के आगे देश में पहली वार धर्णों पे बैठना पड़ा दो दो तीन तीन महीने उनका अपमान यहां तक की आशा वरकर आंगनवाडी हमारी महिला हैं वो गई उन पे लाठी चार्ज सरपंच सोचते थे हम छोटी सरकार हैं बाकियों पे लाठी चार्ज हो रहा होगा लेकिन हम छोटी सरकार हैं हम पे क्या बालक बालका आएगा लेकिन सरपंचों की भी अच्छी तसलीप इठा दी आपने देखा होगा यह ऐसी सरकार आये ऐसी सरकार और किसान और किसान का त पड़ा एक साल तक किसान बैठारा सड़क पे साड़े साथ सो किसानों के घरों के चिराग बुझगे हर रोज इंधर्णों से शवाते थे किसानों के और एक के बाद एक ऐसे अपमानित शब्दों का प्रियोग किया जाता था कोई कहता था पाकिसान से फंडिड हैं कोई कहता मैं उसके साथ साथ अपना दुर्भाग के भी मानता हूँ कि मैं ऐसे समय में देश की पंचाय उस सबसे बड़ी पंचाय संसद का सदस्य था जब किसान अंदोलन चल रहा था और हर्याना में पंदरा संसद हैं हर्याना में 10-10 लोग सभागे, 5-15-25 बाज़ पागे तो जो एक अकेले विपक्स के सांसत के रूप में जब मैं आवाज उठाने कुड़ा होता था कहता था कि इनकी बात मन्ओ कहता है था नहीं मनेंगे मैं कहता था बात नहीं मानते इनको कमसे कम किसान मन्ओ इनको नागरिक मानो देश का इनको इंसान मानो भानुबूती के दो सब्ट कोई उठके कह दे कि किसी या घर उजड़ गया किसी का बाब था किसी या बेटा था हमें दुख है इनकी बात नहीं मानते लेकिन इतने किसान जो है चाहे पीते हैं, काफी पीते हैं, सारे अलग अलग दलो के, लेकिन वो एक साल किसी के साथ पाणी पीने का जी भी नहीं करता था, वहाँ पे लड़ाई लड़ते थे, आवाज उठाते थे, किसान की, और वहाँ से सीधा किसी धरने पे जाते थे, किसी एक घर में जाते थे, ज अगर जो अकेलापन मेरी आत्मा जानती है जो मैंने महसूस कि वो अकेलापन का सामना क्या हो मैं पूछना चाहता हूँ भाई इस बीजेपी की ये सरकार इस खटर सरकार को खाड फेकने में भाई इसमें तो अकेला नहीं पढ़न दोगे मैं आज दनाना गाउं से और भाई प बदलाओ पिछली वार भी बदलाओ ना था रह गया अब इस वार बहुत बड़े पेमाने पे हर्याना कोने कोने में 36 बिरादरी इन से दुखी है और इसलिए हमने आज से आज जोड़ो प्रोग्राम शुरू किया है और हमारे संकल्प में जो भी फोजी साब ने सारे संकल् मुक्य मेंतरी जी आए और देखे मैं कहना चाहता हूं बारिश में बड़ा नुकसान हो गया हमारे किसान भाईयों का कई जिलों में बड़ा बारी नुकसान है और तो भाई मैं सरकार से हम चेताव नहीं देना चाहते हैं कि तुरंत गिर्दावरी करके सारा और पचीज तक आखिलन करके मुआवजा 15 दिन के अंदर मुआवजे की राशी किसान तक पहुचाने काम करे सरकार नहीं तो भाई देखो खटर साहब हम कहना चाहते आप तो 9 साल में पहली वार निकले हो हम तो भाई जो है 24 गंटे इनी गाहों में इनी सडकों पे भाई हम अगर 15 दिन मे नहीं मिला किसान को तो आप एक और अंदोलन की इंतजार करना 15 दिन के बाद हम इस किसान के लिए तो भाई हमारे कुछ संकल्प है आखिर में हमारे संकल्प प्रस्ताव रखूँगा आप बताना आथ खड़े करके पास करते हो की नहीं करते मैं कुछ संकल्प रखूँगा हाथ से हाथ जोड़ो पहला संकल्प यानि कि 36 विरादरी के हर भाई हर बहन को 36 विरादरी के हर भाई बहन को एक दूसरे से प्यार और प्रेम और भाईचारे से जोड़ो हाथ से हाथ जोड़ो पहला संकल्प होना चीए कि नहीं होना चीए भाईचार हाथ से हाथ जोड़ो यानि कि हर्याना करमचारी को एल्ड पेंचन स्कीम से जोड़ो हाथ से हाथ जोड़ो यानि कि हर गरीब परिवार को महेंगाई का चक्कर तोड़ो हर गरीब परिवार को 300 यूनिट फिरी बिजली से जोड़ो हाथ से हाथ जोड़ो हाथ से हाथ जोड़ो यानि हर याना के हर गाओं हर शेहर को विकास की उसर अफ़तार से जोड़ो हाथ से हाथ जोड़ो हर नौजवान को रोजगार से जोड़ो जो दो लाग नोकरी ने ने समाप्त कर दी उन नोकरीों को बहाल करेंगे पहली कलम से 2 लाग की भरती करेंगे उन नौक्रियों की और जो निकाले गए हैं उनको भी लगाने का काम करेंगे और बड़े बुझुर्गों को नहीं भूलेंगे जिनोंने सबसे ज़्यादा विश्वास घात क्योंकि इनी के नाम पर सरकार बनी हैं जो चंदिगड में चार साल से बुझुर्गों की पंशन के तो भाई हाथ से हाथ जोड़ो हर्याना के बड़े बुझुर्गों को दंके क चोट पे और छुटी बोल के देश में सरवादिक 6,000 बढपा पेंशन से जोड़ो हाथ से हाथ जोड़ो यह हमारा संकल्प है देश में और भाई देश में यह भी है कि देश में सरवादिक कोई और जो है कहीं भी सरकार बनेगी किसी पार्टी की अगर यह आज के दिन तो 6,000 सरवादिक है लेकिन अगर कोई अगर उसमें कोई competition करना चाहे क्योंकि अभी जब तक भाई कर ले सरवादिक देश में सबसे यादा पड़ापा पेंशन से ताकि 36 और हाथ से हाथ जोड़ो इन्होंने तो काट दिया इन्होंने तो काट काट दिये इन्होंने family ID और पता नि क्या क्या चकर इन्होंने इतने राशन काट काट दिये पेंशन काट दी तो हाथ से हाथ जोड़ो हर परिवार का जिसका जायज है भाई हर परिवार को यह जो इन्होंने आईडी वाईडी करी है इनके चकर छोड़ते हुए हर परिवार को जिनका जो जायज परिवार है उन इन्होंने calculation करी आखिर में दो बात में आखिर में कहना चाहता हूं यह तो सारे संकल्प आगे हमारे को एक आदा संकल्प रहे गया होगा तो हमारे उसमें पढ़ लिए वह तो यह बात उसमें जो है ना वह इस्तियार सा छपारा रखा है उसमें 10-11 संकल्प हैं और एक आदा मिलाके हरियाना आगे बड़े खुशारी विकास और भाई चारे के रस्ते मैं बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं आज आज आप सब को बधाई देना चाहता हूं 36 विराजरी को और मैं अपने संगर सील भाई रामकिशन फोजी जी को बहुत बधाई देना चाहता हू आज जो हाथ से हाथ जोड़ों कारक्रम यहाँ पर दनाला में यह जो कारक्रम इतना अपार सफल कारक्रम और आप सब का जो आशिरवाद मिला है वो भाई साब आपने जो तपस्या करी लगातार हलके की बी और इस कारक्रम की आयोजन की तैयारी में और उससे पहले भी आज वो भी आपको सामने दिखाई दे रही है तो मैं आपको इस बात के लिए बहुत-बहुत भाई साब बदाई देता हूँ इनी शब्दों के साथ आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद आप देए हिंदी, देरां देकी